Welcome back dear children. आपको याद होगा अभी तक हमने दो मेजर कंपाउंड्स के बारे में पढ़ा है, आयनिक कंपाउंड्स के बारे में जिसके बारे में मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, और दूसरा जो है मॉलिक्यूलर कंपाउंड्स के बारे में हमने बात की है। ठीक है जी, तो दो कंपाउंड्स के बारे में आपने पढ़ाई की है, आयनिक कंपाउंड्स के बारे में और मॉलिक्यूलर कंपाउंड्स के बारे में। मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ कि आयंस की फॉर्मेशन किस तरह से होती है। मैंने एग्जाम्पल देकर आपको समझाया है कि सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है, इसलिए उसको पॉजिटिव चार्ज मिलता है। क्लोरीन एक्सेप्ट करता है सोडियम से एक इलेक्ट्रॉन, तो इसलिए उसको नेगेटिव चार्ज मिलता है। तो इनको हम आयंस मानते हैं, दीज आर आयंस, और इनके कारण बनने वाला कंपाउंड आयनिक कंपाउंड है। This is ionic compound. तो कभी भी एक डोनर और एक एक्सेप्टर मिलकर जिस कंपाउंड की फॉर्मेशन करते हैं उस कंपाउंड को हम आयनिक कंपाउंड बोलते हैं। ऐसा ही हमने एक दूसरे कंपाउंड के बारे में बात की थी, नाम था मॉलिक्यूलर कंपाउंड, जिसको आप सिंपली मॉलिक्यूल बोलते हैं। ठीक है, तो मॉलिक्यूलर कंपाउंड में क्या होता है, जैसे कार्बन है, हाइड्रोजन है, कार्बन के आउटरमोस्ट शेल में फोर इलेक्ट्रॉन्स हैं, हाइड्रोजन के साथ ये अपने चार इलेक्ट्रॉन्स जो है वो शेयर करता है। ठीक है जी, हाइड्रोजन के साथ ये अपने चार इलेक्ट्रॉन्स शेयर करता है, तो मीथेन का मॉलिक्यूल जो है वो तैयार होता है। आप देखिए यहाँ डोनर रिसेप्टर नहीं है, तो इस तरह के कंपाउंड को हम कहते हैं मॉलिक्यूलर कंपाउंड्स। तो दो कंपाउंड्स के बारे में हमने बात की, आयनिक कंपाउंड्स के बारे में जो आयंस की फॉर्मेशन करते हैं, मॉलिक्यूलर कंपाउंड्स के बारे में जिनके कारण मॉलिक्यूल की फॉर्मेशन होती है। चलते हैं आगे, आज थोड़ा सा हम इसी कंसेप्ट को आगे लेकर चलेंगे। दो नए टर्म्स जिनके बारे में अब हम बात करेंगे, वो दो नए टर्म्स हैं Molecular mass. वैसे इसके बारे में हम बहुत बार बात कर चुके हैं, लेकिन फिर भी आज इसके बारे में बात करना ज़रूरी है। Molecular mass के बारे में हम बात करेंगे और दूसरा Formula mass. ठीक है जी, तो दो मासेस के बारे में हम बात करने जा रहे हैं। We are going to study molecular mass and then formula mass. मैं साथ में ही आपको बताऊंगा कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है। ठीक है जी, तो Molecular mass और Formula mass नाम से ही आपको क्लियर हो रहा होगा कि हम जो इसमें बात करेंगे ये एक्चुअली कुछ कंपाउंड्स के मासेस के बारे में बात करेंगे। तो फ़र्क कहाँ पर है? फ़र्क है टाइप ऑफ कंपाउंड्स में। Molecular mass नाम से ही आपको क्लियर हो जाएगा, ये मास ऑफ मॉलिक्यूल है, लेकिन Formula mass अगर आप देखते हैं तो इसमें नाम से पता नहीं लगता कि ये किस चीज़ का मास है। तो मैं आपको बता दूँ, जब आप Formula mass की बात करते हैं तो यहाँ पर आयंस के बारे में हम बात करते हैं, आयनिक कंपाउंड्स के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है जी। तो Molecular mass में हम किसका, किसका मास निकालते हैं? हम मॉलिक्यूल्स का मास निकालते हैं। लेकिन जब आयंस की बात आती है, आयनिक कंपाउंड्स की बात आती है, तो वहाँ पर जब मास निकाला जाता है तो टर्म यूज होता है Molecular mass. मैं फिर से बता दूँ, जब आप बोलते हैं Molecular mass तो Molecular mass में आप मास ऑफ मॉलिक्यूल निकालते हैं। You find the mass of molecule. So the major difference merely lies on the type of the compounds you're dealing with. Okay, molecular mass should be used only to refer, uh, to molecular compounds or covalent compounds. I'm sure you might have understood it. Molecular mass जब हम टर्म यूज करते हैं तो Molecular mass जो है ये यूज किया जाता है मॉलिक्यूलर कंपाउंड्स के लिए या कोवेलेंट कंपाउंड्स के लिए। लेकिन जब आप टर्म यूज करते हैं Formula mass, तो ये टर्म जो है ये आयनिक कंपाउंड्स के लिए हम यूज में लाते हैं, क्योंकि दोनों के टाइप में डिफरेंस है। मॉलिक्यूलर मॉलिक्यूल्स के और आयंस में, मॉलिक्यूल्स में और आयंस में बहुत ज़्यादा फर्क होता है, इसीलिए उनका मास जो है वो भी जो है दो डिफरेंट टर्म से उनको हम दिखाते हैं। मास जो है मॉलिक्यूल्स का Molecular mass, आयंस का मास यानी कि आयनिक कंपाउंड्स का मास, उसके लिए हम टर्म यूज करते हैं Formula mass. लेकिन मज़ेदार बात यह है, जब आप ये कर रहे होंगे तो आप ज़्यादा डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाएँगे। आपको याद होगा, अ, पिछले दिनों में हमने एक टॉपिक किया था, जो शायद पिछला ही लेक्चर था हमारा, जिसमें हमने, अ, देखा था कि किस तरह से Formula बनता है। आपको याद होगा मैंने आपको बताया था कार्बन की वैलेंसी होती है 4, हाइड्रोजन की वैलेंसी होती है 1, तो क्रिस क्रॉस किया गया और हमने देखा कि मीथेन बन गया, है ना। और ऐसे ही मैंने आपको बताया था सोडियम की वैलेंसी होती है 1 पॉजिटिव, ऑक्सीजन की वैलेंसी होती है 2 नेगेटिव, क्रिस क्रॉस किया गया और हमने बना दिया Na2O।
ठीक है ना? डिफरेंस क्या था दोनों में? आप देखिए, दोनों तो एक ही जैसे तरीके से किया गया था। डिफरेंस ये था कि यहाँ पर चार्ज था जो हमने यहाँ पर नहीं दिखाया। जब Formula बनाया तो वहाँ पर नहीं दिखाया। ये तो सिंपल था ना, सिंपली आपने एक Formula बना दिया। लेकिन यहाँ पर चार्ज की मौजूदगी थी, लेकिन वो चार्ज की मौजूद, मौजूदगी होने के बावजूद भी हमने फॉर्मूले में वो नहीं दिखाया। तो जो अभी हम पढ़ने जा रहे हैं वो भी कुछ ऐसा ही है जैसा अभी आपने ये दो फॉर्मूले जो बनाए थे, इसमें आपको बहुत ज़्यादा समानता दिखाई दी। डिफरेंस सिर्फ ये था कि आयंस के केस में चार्ज था, लेकिन हमने जब Formula बनाया तो वो नहीं दिखाया। ठीक है, कुछ ऐसा ही यहाँ पर भी होने जा रहा है। लेकिन मैं पहले आपको एक बार फिर से याद दिला दूँ जो हमने पढ़ा हुआ है Molecular mass के बारे में। Molecular mass क्या होता है, what do you mean by molecular mass? तो साधारण शब्दों में अगर आप समझेंगे तो अगर सपोज करिए आपके पास सल्फर डाइऑक्साइड है, सपोज, सपोज कीजिए कि आपके पास सल्फर डाइऑक्साइड है, ठीक है, तो सल्फर डाइऑक्साइड है तो इसका मतलब ये है कि आपके पास एक सल्फर है, ओके, दो ऑक्सीजन है। सल्फर का एटॉमिक मास होता है 32, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास होता है 16। अब सिंस यहाँ पर दो हैं तो दो से मल्टीप्लाई करेंगे, आप इसको सॉल्व करेंगे और आपके पास आपका आंसर होगा। ठीक है जी। तो सल्फर डाइऑक्साइड की एग्जांपल से मैंने आपको बताया कि किस तरह से Molecular mass निकाला जाता है। ये तो आपने समझा कि Molecular mass निकाला कैसे जाता है। तो आपने एक चीज़ यहाँ पर नोटिस की होगी कि Molecular mass निकालते वक्त आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, आपको एटॉमिक मास की भी ज़रूरत पड़ी है ना। सल्फर का एटॉमिक मास लिया, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास लिया, तो इसका मतलब है Molecular mass जो है इसका रिलेशन जो है वो एटॉमिक मास से है। तो मैं आपको बता दूँ, सेम बात जो है Formula मास के लिए भी है। Formula मास में भी जो यहाँ पर यूज में आते हैं कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स जो हैं, उनका एटॉमिक मास जो है आपको पता होना ज़रूरी होता है। ठीक है जी। तो Molecular mass और Formula मास में ये समानता भी है, ये सिमिलैरिटी भी है। लेकिन अब डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। Molecular mass की डेफिनेशन जो है, अगर आपको याद हो आपने एटॉमिक मास की डेफिनेशन पढ़ी थी। एटॉमिक मास की डेफिनेशन में हम क्या करते हैं, कार्बन 12 का जिक्र आता है। ओके, तो मैं आपको बता दूं, जब Molecular mass जब आप पढ़ेंगे तो उसमें भी कार्बन 12 का जिक्र आता है। तो याद करें कार्बन 12 के हिसाब से जो आपने एटॉमिक मास की डेफिनेशन पढ़ी थी, व्हाट इज एटॉमिक मास या define atomic mass. So atomic mass is defined as the relative mass of an atom of the element as compare to an atom of carbon 12 taken as 12। ठीक है ना, आपको याद होगा। मैं फिर से आपको बता दूं एटॉमिक मास क्या होता है। एटॉमिक मास जो है रिलेटिव मास होता है किसी एटम का, किसी एलिमेंट के किसी एटम का रिलेटिव मास कंपेयर किया जाता है उसको किसके साथ, कार्बन 12 के मास के साथ जो कि 12 है, तो उसको हम एटॉमिक मास कहते हैं। ठीक है, यहां पर एक और चीज आपने पढ़ी थी, the quantity of mass equal to 1/12 of the mass of an atom of carbon is atomic mass unit. उसको आप इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं और ये किसके बराबर होता है, it is equal to 1.66 into ten raise to power minus twenty four grams. मैं फिर से बता दूं कि एटॉमिक <clears throat> कि एटॉमिक मास यूनिट को डिफाइन करना बड़ा सिंपल है। ये क्या है, what is it? The quantity of mass equal to one by twelfth of the mass of an atom of carbon. ठीक है जी, मैं फिर से बता रहा हूं, आप ध्यान दीजिएगा। आप जब डिफाइन करते हैं एटॉमिक मास यूनिट को, जब आप एटॉमिक मास यूनिट को डिफाइन करते हैं तो वो क्या होता है, what is it? It is the quantity of mass equal to one by twelfth of mass of an atom of carbon. और आपको मैं बता दूं, मास जो होता है, जैसा कि मैंने अभी अभी बताया था आपको, it is equal to 1.66 into ten raise to power 24 grams. ठीक है जी। So the quantity of mass equal to 1/12 of the mass of an atom of carbon is atomic mass unit. ठीक है, और, अ, ये किसके बराबर होता है, 1 यूनिट जो है, वन, अ, एटॉमिक मास यूनिट जो है 1.66 into ten raise to power 24 grams के बराबर होता है। तो ये तो मैंने एटॉमिक मास का जिक्र क्यों किया, ये तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं, मैंने क्यों इसको रिपीट किया, क्योंकि आप देखेंगे Molecular mass के डेफिनेशन को, अगर आपने एटॉमिक मास की डेफिनेशन अच्छे से समझी होगी तो आपके लिए Molecular mass की डेफिनेशन को याद करना कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। Molecular mass of a substance is the relative mass of its molecules as compare to the mass of an atom of carbon taken as 12। So आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या डिफरेंस था। जब आप ATOMS की बात करते हैं, एटॉमिक मास की बात करते हैं, तो relative mass of an atom of the element की बात करते हैं। लेकिन जब आप Molecular mass की बात करते हैं तो molecular mass of a substance is the relative mass of its molecules. ठीक है जी। तो जब हम एटॉमिक मास बोलते हैं, the relative mass of an atom of the element as compare to an atom of carbon 12। लेकिन जब आप Molecular mass की बात करते हैं तो molecular mass of a substance is the relative mass of its molecule as compare to the mass of an atom of carbon taken as 12। ठीक है जी। मैं फिर से बता दूं, जब आप एटॉमिक मास की बात करते हैं, सिंस वो एटॉमिक मास है तो वहां पर एटम की बात की जाती है, relative mass of an atom of the element as compare to an atom of carbon 12। लेकिन जब आप Molecular mass की बात करते हैं तो Molecular mass में हम बात करते हैं मॉलिक्यूल की, तो Molecular mass की डेफिनेशन हो जाती है molecular mass of a substance is the relative mass of its molecule as compare to the mass of an atom of carbon taken as 12। तो खैर अभी कुछ और एग्जाम्पल्स के साथ मैं इसको आपको समझाऊंगा, लेकिन फिर भी हम देखते हैं Molecular mass अगर इस तरह से देखा जाए तो Molecular mass जो है उसको हम ये भी कह सकते हैं sum of atomic masses of all ATOMS in a molecule. मैंने आपको अभी अभी थोड़ी देर पहले सल्फर डाइऑक्साइड की एग्जाम्पल देकर ये बात समझाई थी। ठीक है, लेकिन जब आप बात करते हैं Formula mass की, Formula mass जो है इसमें मॉलिक्यूल का जिक्र नहीं आता, बल्कि जिक्र आता है आयनिक कंपाउंड्स का। मॉलिक्यूलर कंपाउंड्स का जिक्र नहीं आता। Formula mass में आयनिक कंपाउंड्स के बारे में बात की जाती है। तो sum of atomic masses of all the ATOMS represented by the formula of an ionic compound. ठीक है जी। Molecular mass में आपने देखा, आपने देखा Molecular mass में क्या हुआ। Molecular mass में हमने बात की थी किसके बारे में, मॉलिक्यूल्स के बारे में, और हमने कहा कि ये वो कंपाउंड्स हैं, जब Molecular mass की हम बात करते हैं तो ये हमने बात की कि ये मास है उन कंपाउंड्स का जो एक्चुअली अक्सर कोवेलेंट बॉन्ड्स बनाते हैं, कोवेलेंट कंपाउंड्स होते हैं। लेकिन जब हम Formula mass की बात करते हैं तो Formula mass में हम कोवेलेंट कंपाउंड्स की बात नहीं करते, हम मास की बात करते हैं किन कंपाउंड्स की, आयनिक कंपाउंड्स की। ठीक है, तो और थोड़ी सी और एग्जांपल्स देकर हम इस बात को और अच्छे से समझते हैं। तो मैं अब यहाँ पर कुछ, आ, कंपाउंड्स लिखूंगा और देखेंगे किस में Molecular mass निकलेगा और किस में हम Formula mass जो है वो इस्तेमाल करेंगे। तो देखते हैं क्लोरीन, ठीक है जी। क्लोरीन, तो आप बताएँगे, आप सोचिए क्लोरीन में जब आप क्लोरीन की बात करते हैं तो इसमें हम Molecular mass निकालेंगे या Formula mass निकालेंगे? सोचने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बहुत आराम से आप इसको कर सकेंगे। देखिए क्लोरीन जो है इसके आउटरमोस्ट शेल में देयर आर सेवन इलेक्ट्रॉन्स, और एक और क्लोरीन है उसके आउटरमोस्ट शेल में भी सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं। ठीक है, अब यहाँ पर क्या होने जा रहा है, ये क्लोरीन जो है एक इलेक्ट्रॉन इस क्लोरीन से दूसरे क्लोरीन से शेयर करेगा और ये क्लोरीन जो है, तो इस तरह से क्लोरीन और क्लोरीन के बीच में जो बॉन्ड बना वो एक कोवेलेंट बॉन्ड है। ठीक है जी, तो आप देख सकते हैं क्लोरीन और क्लोरीन के बीच में कौन सा बॉन्ड बना, क्लोरीन और क्लोरीन के बीच में कोवेलेंट बॉन्ड बना। तो यहाँ पर हम Formula mass की बात करेंगे या Molecular mass की बात करेंगे? तो सिंस यहाँ पर कोवेलेंट बॉन्ड बना है तो हम बात करेंगे किसकी, Molecular mass की। तो देखते हैं ज़रा Molecular mass के बारे में, क्लोरीन का Molecular mass क्या हो सकता है। क्लोरीन का Molecular mass निकालना बहुत ही सिंपल है। ठीक है जी, क्योंकि यहाँ पर क्या होगा, दो क्लोरीन है तो two into atomic mass of chlorine. Chlorine, what is that? It is two into, आपको पता होगा एटॉमिक मास क्लोरीन का जो है मैंने आपको बताया हुआ है कि थर्टी फाइव पॉइंट फाइव है, तो इस तरह से आप निकाल सकेंगे। Molecular mass जो है क्लोरीन का वो क्या हो जाएगा, इट इज़ सेवेंटी वन यू. ठीक है जी, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा कुछ लेते हैं, आ, जैसे, आ, let us take another example. एक और एग्जाम्पल ले रहे हैं और वो एग्जाम्पल है से C six H ten N four O two, C six, I am sorry, C eight H ten N four O two, ये एक कैफीन मॉलिक्यूल है। ठीक है जी, ये एक कैफीन मॉलिक्यूल है। अब आपको इसका मास निकालना है तो आप देख सकते हैं eight into atomic mass of carbon, मैं आप शॉर्ट में लिख रहा हूँ आप, लेकिन याद रखिए ये eight into atomic mass of carbon है, plus ten into atomic mass of hydrogen, plus four into atomic mass of nitrogen, plus two into atomic mass of oxygen. तो ये क्या बन जाएगा, it is going to become eight into atomic mass of carbon. जब आप एटॉमिक मास ऑफ कार्बन बोलते हैं तो डेफिनेटली वो ट्वेल्व होगा, Ten into atomic mass of hydrogen, जब आप एटॉमिक मास ऑफ हाइड्रोजन बोलते हैं तो one. Four into atomic mass of nitrogen, जब आप नाइट्रोजन का जिक्र करते हैं और उसके एटॉमिक मास की बात करते हैं तो it is fourteen. And two into atomic mass of oxygen, atomic mass of oxygen मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था, इट इज़ सिक्सटीन। जब आप इसको सॉल्व करेंगे और आंसर देखेंगे, it is going to become one hundred ninety four U. ठीक है जी। तो अभी अभी हमने जो बात की वो कैफीन के मॉलिक्यूल की बात की। ये कैफीन का मॉलिक्यूल है C eight H ten N four O two और इसका Molecular mass हमने निकाल कर देखा इट इज़ one ninety four U. ठीक है जी, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अब हम बात कर लेते हैं, uh, let us take another example. तो एग्जाम्पल है एन ए टू ओ। अब सोचने वाली बात है कि इस केस में आप Molecular mass निकालेंगे या Formula mass निकालेंगे। तो एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, एक टिप देता हूँ मैं आपको। जब भी आप एक मेटल देखते हैं और एक नॉन मेटल देखते हैं तो अक्सर मेटल और नॉन मेटल के बीच में जो बॉन्डिंग बनती है वो आयनिक बॉन्डिंग होती है, क्योंकि मेटल जो होता है it is a donor, electropositive in nature, और नॉन मेटल जो है it is an acceptor, electronegative in nature. तो अक्सर एक मेटल और एक नॉन मेटल के बीच में बनने वाला बॉन्ड जो होता है वो आयनिक बॉन्ड होता है। तो देखने से भी आपको पता लग जाएगा कि यहाँ पर टर्म Formula, अ, मास यूज करेंगे या Molecular mass use करेंगे। तो यहाँ पर सोडियम है, आप देख पा रहे होंगे, और ऑक्सीजन है। सोडियम एक मेटल है, ऑक्सीजन एक नॉन मेटल है। दोनों के बीच में बनने वाली बॉन्डिंग के बारे में जरा हम बात कर लेते हैं। जब आप ऑक्सीजन की बात करते हैं, एटॉमिक नंबर एट होने के कारण, एटॉमिक नंबर एट होने के कारण इसके आउटरमोस्ट शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन्स जो हैं मौजूद हैं। ठीक है जी, मैं फिर से बता दूँ, इसके आउटरमोस्ट शेल में छह इलेक्ट्रॉन्स जो हैं मौजूद हैं। तो there the number of electrons present in its outermost shell are six. इसको दो इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत है कि अगर इसको दो इलेक्ट्रॉन्स मिल जाएँ तो दो इलेक्ट्रॉन्स मिलने के कारण क्या होगा, इसका ऑक्टेट जो है कंप्लीट हो जाएगा। और सोडियम, इसका तो एटॉमिक नंबर आपको पता है इलेवन है, और जब आप सोडियम की बात करते हैं तो सोडियम के आउटरमोस्ट शेल में एक ही इलेक्ट्रॉन जो है मौजूद है।
ठीक है, अगर ये सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को दे दे तो इस सोडियम का, इस सोडियम का ऑक्टेट जो है वो कंप्लीट हो जाता है। तो ये क्या करेगा, ये अपना एक इलेक्ट्रॉन जो है ये ऑक्सीजन को दे देगा। इस तरह से ऑक्सीजन के पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अब कितने हो गए? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पहले से ही मौजूद थे, दो ये, दो ये और दो ये, तो छः। अब एक और ये आ गया, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अब हो गए सेवन। लेकिन अभी भी ऑक्टेट कंप्लीट करने के एक, के लिए एक इलेक्ट्रॉन की कमी है, तो एक और सोडियम एटम जो है ये अपना एक इलेक्ट्रॉन आउटरमोस्ट शेल में मौजूद एक इलेक्ट्रॉन जो है वो इसको डोनेट कर देगा। जब वो एक इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट करेगा तो यहाँ पर देखिए ज़रा क्या होने जा रहा है। ये सोडियम जो है एक इलेक्ट्रॉन डोनेट के करने के कारण अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर चुका है, और एक इलेक्ट्रॉन और गेन करने के कारण अगर आप इस ऑक्सीजन को देखेंगे तो आपको पता लगेगा दो इलेक्ट्रॉन ये, दो इलेक्ट्रॉन ये, ये भी दो इलेक्ट्रॉन और ये भी दो इलेक्ट्रॉन, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इसके पास हो गए एट। ठीक है जी, तो यहां पर दो सोडियम ने क्या किया, एक ऑक्सीजन को अपने आउटरमोस्ट शेल में मौजूद एक इलेक्ट्रॉन जो है डोनेट कर दिया। अब दो, दो सोडियम ने एक इलेक्ट्रॉन डोनेट किया था, तो दो इलेक्ट्रॉन्स इसके पास ऑक्सीजन के पास आ गए, ऑक्सीजन का ऑक्टेट कंप्लीट हो गया। तो यहां पर जो बॉन्ड बना ये कोवेलेंट बॉन्ड तो नहीं है, तो ये कंपाउंड भी कोवेलेंट कंपाउंड नहीं होगा। क्या बॉन्ड बना, एक डोनर है, एक एक्सेप्टर है, यानी कि एक इलेक्ट्रोपॉजिटिव एक इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो यहां पर जो बॉन्ड बना उस बॉन्ड का नाम है आयनिक बॉन्ड, या इसको हम इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी कहते हैं। कंपाउंड जो है उसका नाम होता है इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड या आयनिक कंपाउंड भी बोलते हैं। तो यहां पर जिस मास का हम जिक्र करेंगे, क्या वो मास Molecular mass हो सकता है? नो, वो Molecular mass नहीं होगा। हम कहेंगे, अगर ये क्वेश्चन आपको आएगा तो आपको बोला जाएगा calculate the formula unit mass of the sodium oxide compound. So you have to, you have to calculate the formula unit mass of sodium oxide. तो हम कैसे अब कैलकुलेट करेंगे? कैलकुलेट करने का तरीका वही है। सोडियम ऑक्साइड है आपके पास, दो सोडियम, मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, और एक ऑक्सीजन। ठीक है जी, तो आप इसको किस तरह से करेंगे? एक ऑक्सीजन है, दो सोडियम है, एक ऑक्सीजन है, तो हम इसको कैसे लिखेंगे? Two into, into atomic mass of sodium, one into atomic mass of oxygen, and I am sure that you people remember that atomic mass of sodium is 23, so it is 2 into 23 plus 1 into 16. And I'm sure you people understood कि ये जो है ये क्या बनने जा रहा है, ये बनने जा रहा है 62।
Sixty two U, this is your answer. तो Formula unit mass जो है सोडियम ऑक्साइड का वो सिक्सटी टू यू हो गया। इसी तरह से आप बहुत सारे और, बहुत सारे और कंपाउंड्स जो हैं उनके Molecular mass और Formula mass जो है निकाल सकते हैं। मैं आपको आ, कुछ प्रैक्टिस करने के लिए क्वेश्चंस दे देता हूँ, आप ज़रूर इनके बारे में देखिए। मैं ये नहीं बता रहा कि किसका आपको Formula unit mass निकालना है और किसका आ, आपको Molecular mass निकालना है, लेकिन आप इसे खुद करेंगे। तो देखिए ओ थ्री, ठीक है जी। आ, मैं फिर से बता दूँ, Molecular mass निकालना है, Formula mass निकालना है, जो भी निकालना है तरीका तो सेम है, लेकिन आपको खुद को पता होना चाहिए कि आप क्या निकाल रहे हैं। आप Formula unit mass निकाल रहे हैं या आप Molecular mass निकाल रहे हैं, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है जी। तो ये कुछ आपके खुद के करने के लिए मैं आपको दे रहा हूँ, तो आप ज़रूर इनको ट्राई कीजिएगा। C H C L three chloroform का Formula है। ठीक है जी। तो ये कुछ मैंने आपको दिए हैं, तो आप इनको खुद करने की कोशिश कीजिए। और भी बहुत सारे आपको आपकी बुक में, रेफरेंस बुक जो भी आप यूज़ करते हैं उसमें मिल जाएँगे। Molecular mass निकालिए, Formula mass निकालिए, जो भी आपको निकालना है निकालिए, लेकिन आंसर जो है वो वहाँ पर मैच ज़रूर कीजिएगा। मैं आपको इतना बता दूँ, मैं फिर से वो टिप रिपीट कर देता हूँ कि कैसे पता लगता है कि आपको Formula mass निकालना है या Molecular mass निकालना है। जहाँ पर भी एक मेटल होगा एक नॉन मेटल होगा, तो वहाँ पर अक्सर हम देखते हैं कि वहाँ पर आयनिक बॉन्ड बनता है। तो आयनिक बॉन्ड जहाँ पर बनेगा वहाँ पर आपको Formula unit mass निकालना है और बाकी सब केसेस में आपको Molecular mass निकालना है। I am sure कि आज का लेक्चर आपको समझ आया होगा, अच्छा लगा होगा। इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये देखा गया है कि बहुत सारे लोग जो है व्यू करते हैं और कई बार तो जो व्यूअरशिप होती है वो इतनी ज़्यादा होती है, बहुत ज़्यादा तो नहीं होती, खैर सब्सक्राइबर ही कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जितने लोगों ने सब्सक्राइब किया उससे ज़्यादा लोगों ने व्यू किया होता है।
तो इसका मतलब ये होता है कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है, देखते तो हैं, सब्सक्राइब नहीं करते। खैर, सबके अपने अपने रीजंस होते हैं, लेकिन मैं फिर भी ये आपसे दरख्वास्त करूँगा कि सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपना ध्यान ज़रूर रखिए। और अगले लेक्चर के बारे में बता देता हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। अगले लेक्चर में हम कुछ और नए टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे और उनमें से मेन टॉपिक जो है जिस पर अगला लेक्चर बेस्ड है वो है मोल कॉन्सेप्ट का। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर है मोल कॉन्सेप्ट, ये लेक्चर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट हम इसको कंसिडर करते हैं केमिस्ट्री में। जब भी ये लेक्चर होगा मैं ज़रूर आपको इन्फॉर्म करूंगा कि ये लेक्चर जो है ये कब होने वाला है, लेकिन मैं आपको बता दूं ये लेक्चर जो है most probably day after tomorrow होगा। इसको देखिएगा और अपनी राय ज़रूर रखिएगा, अपना ध्यान भी रखिएगा। Good day.